हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
लाल किले की प्राचीर से प्रधानमंत्री का एक बड़ा ऐलान, ऐलान कि हर नागरिक को मिलेगा हेल्थ कार्ड। कैसा होगा, क्या होगा उस हेल्थ कार्ड में? हमारे साथ मौजूद हैं स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे जी। अश्विनी जी, एक बहुत बड़ा ऐलान प्रधानमंत्री ने किया है, लेकिन इसका स्वरूप क्या होगा, कैसे लोगों को फायदा मिलेगा?
देखिए, जो प्रधानमंत्री जी का सपना है कि भारत के 130 करोड़ नागरिकों के हाथ में नेशनल डिजिटल हेल्थ कमीशन के योजना के तहत हर आदमी को एक आईडी हो और उस छोटे से आईडी में हर प्रकार का उनके डाटा भी एंट्री होंगे स्वास्थ्य के बारे में, कहाँ इलाज हुआ, किस अस्पताल में किस डॉक्टर ने क्या, कौन कौन दवाइयाँ दी गई, किस प्रकार का जांच हुआ, वो सारा चीज़ उसमें संग्रहित होगा। और ये बहुत बड़ा भला होगा गांव के गरीबों के लिए, आम लोगों के लिए कि हर आदमी को अपना आइडेंटिटी होगा स्वास्थ्य के बारे में। ये प्रधानमंत्री जी का चिंता है और उनका सपना है। मुझे विश्वास है कि इस सपने को हम जल्द ही साकार करने में, पूरे देश में लागू करने में समर्थ हो पाएंगे। और हमने दो दिन पहले ही हमने चिकित्सा चिकित्सक आपके द्वार के तहत जो चलंत लवाइक अस्पताल, उस पर टेलीमेडिसिन भी है, जांच भी हो रहा है और लोगों का वो भी हम डाटा भी तैयार कर रहे हैं और कोरोना का इलाज के लिए कुछ जांच भी कर रहे हैं।
सर, इसका क्या ट्रायल, इसका क्या ट्रायल भी शुरू हो गया है?
ये, ये, ये
अलग-अलग देश के अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग जिलों में आप लोगों ने ट्रायल भी शुरू कर दिया है इस हेल्थ कार्ड का?
नो हेल्थ कार्ड का वो एक मैंने कहा पायलट प्रोजेक्ट के रूप में मैंने जो हमारा सपना था चिकित्सा चिकित्सक आपके द्वार, इसको हमने बनारस में, बक्सर और भागलपुर में इसका पायलट प्रोजेक्ट का मैंने जल्द ही उसको शुरू किया है। और इसके पहले भी हमारी सोच रही प्रधानमंत्री जी के सपना को हमें जल्द साकार करना है, तो उनके विजन को देखते हुए ये काम हमने शुरू किया है पायलट प्रोजेक्ट के रूप में। और मुझे विश्वास है कि ये चीज़ प्रधानमंत्री जी ने जो कहा है देश भर में ये काम होगा। अब चिकित्सा चिकित्सक आपके द्वार तक पहुंचाने का जो औषधि भी पहुंचे, चिकित्सक भी पहुंचे और अस्पताल भी छोटा-छोटा हर घर में पहुंच जाए, यह सपना, यानी कि कुएं के पास प्यासे जाते हैं, प्यासे के पास कभी कुआं नहीं आता है। मोदी है तो मुमकिन है कि अब प्यासे के पास कुएं आएंगे।
सर, इसके साथ ही में क्या ये सवाल उठता है कि क्या आयुष्मान भारत जो योजना चल रही थी उसी का एक तरीके से विस्तार है, उससे कैसे अलग हो?
नहीं, निश्चित रूप से आयुष्मान भारत के तहत जहां हमने गरीबों के लिए पचपन करोड़ ऐसे परिवार को पाँच लाख रुपए का जहां हम स्वास्थ्य की गारंटी दे रहे हैं, वहीं इस प्रकार से इस योजना के तहत हम गांव-गांव में जहां गरीबों का भला होगा वहां सब लोगों का जो उनकी आर्थिक स्थिति भी गांवों में सुधरेगी, उनको अस्पताल उनके घर पर मिलने को मिलेगा और उनका आईडी कार्ड रहने से उनके किसी, उनको किसी प्रकार का झमेला भी नहीं होगा, संकट भी नहीं आएगा। तो यह जो एक डाटा बेस्ड हम कह सकते हैं कि उसके हर प्रकार के स्वास्थ्य का जो मूल्यांकन उस आईडी में रहेगा, इससे जो प्रधानमंत्री जी का विजन है हम इसको साकार करेंगे और इससे देश का भला होगा।
सर, प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री ने वैक्सीन को लेकर भी जो है कहा है कि तीन वैक्सीन का ट्रायल चल रहा है और जल्द ही उसकी जो है कहाँ मैन्युफैक्चर होगा, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उस सारी वो तैयारियां भी पूरी कर ली गई हैं। वैक्सीन जल्द मिल सकती है भारत को?
देखिए, देश के अंदर ये सदियों से, बहुत कालखंड से चिकित्सा पद्धति हमारी जो पारंपरिक चिकित्सा पद्धति है और जो आधुनिक चिकित्सा पद्धति है, ये जो नेशनल हम कह सकते हैं कि इंटीग्रेटेड हेल्थ पॉलिसी और प्रधानमंत्री जी के जो उनके नेतृत्व में जो 2017 की स्वास्थ्य नीति बनी है, हाँ, प्रिवेंटिव, प्रोमोटिव, प्रोग्रेसिव, क्वालिटेटिव और सबको अफोर्डेबल हेल्थ केयर, तो ये काम हमारा बखूबी हो रहा है। और सारा आप जानते हैं कि 60% से ज़्यादा दवाइयाँ और वैक्सीन विदेशों में भारत से जाता है और भारत के अंदर भारत के अंदर ये तीनों जो तैयार हो रहे हैं, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, अमेरिका हो या ब्रिटेन हो, उसका वैक्सीन भारत में ही तैयार होगा, हो रहा है, उसकी समझौता भी हो चुके हैं।
सर, कोरोना वैक्सीन के बारे में अगर खास तौर पर
और हम लोगों ने स्वास्थ्य विभाग से जो मांगा था, चाहे वो सीरम का हो, चाहे हिंदुस्तान बायोटेक हो, ये सब लोग अपनी तैयारी कर रहे हैं। मानव परीक्षण चल रहा है कई जगह, 12 स्थान पर हिंदुस्तान बायोटेक का, अन्य लोगों का किसी का दूसरा और तीसरा परीक्षण चल रहा है और इस दौर को सफल हो रहा है। यह हमारे लिए बहुत ही, मुझे लगता है कि इस कोरोना के संकट को दूर करने में और गांव-गांव में कोरोना वॉरियर्स के साथ-साथ हम गांव-गांव में लोगों को वैक्सीन जल्द ही पहुंचाने का प्रयास करेंगे, जैसे ही ये बन जाता है।
सर, बस जी, बस एक आखिरी सवाल, सबके बीच में रशिया ने भी, पुतिन ने भी ट्रायल किया है, क्या वो वैक्सीन जो है भारत में, भारत का उस पर क्या स्टैंड है, क्या वो वैक्सीन को लेकर के भारत अप्रोच करेगा रूस को भी?
देखिए, मुझे लग रहा है कि यह हर लोग इसका अनुसंधान कर रहे हैं, हमारे वैज्ञानिक जुटे हुए हैं और निश्चित रूप से जो भी मानव के रक्षार्थ जो भी चीज़ें अच्छी बात होती है उसको लोग अपनाता है। अब उसके लिए कहीं हम ये आ, मैं जहाँ तक मानता हूँ कि भारत में ये उत्पादन हो रहा है और निश्चित रूप से अभी वहाँ भी परीक्षण हो रहा है, कोई अंतिम ट्रायल नहीं है और भारत के अंदर भी तीसरे परीक्षण में हम जा रहे हैं और मुझे लगता है कि हम भारत के अंदर जो वैक्सीन तैयार करेंगे वो पूरे देश और दुनिया को का भला करेगा।
यानी साफ तौर पर प्रधानमंत्री ने लाल किले की प्राचीर से जो स्वास्थ्य क्षेत्र में दो बड़े ऐलान किए हैं, पहला कि देश के हर एक नागरिक को मिलेगा स्वास्थ्य कार्ड और दूसरा जो वैक्सीन को लेकर के, कोरोना की वैक्सीन को लेकर के, दोनों पर ही स्वास्थ्य राज्य मंत्री का कहना है कि निश्चित तौर पर स्वास्थ्य कार्ड का देश की हर एक जनता को फायदा मिलेगा। और रही बात वैक्सीन की, कोरोना वैक्सीन की, तो भारत की तीन वैक्सीन जिस बात का प्रधानमंत्री ने भी जिक्र किया है, उनका ट्रायल तीसरे चरण में जा रहा है और किस तरीके से प्रोडक्शन होना है, किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन होना है, उसका होमवर्क भी तैयार कर लिया गया है। कैमरा पर्सन मनोज कुमार के साथ अंकुर गुप्ता, ABP News, दिल्ली।